Both tubes are patent का क्या अर्थ होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। जब आप एचएसजी कराते हैं, यानी कि किसी भी महिला का जो अगर कोई फर्टिलिटी रिलेटेड प्रॉब्लम होती है, यानी कि किसी भी महिला को जब कंसीव करने में प्रॉब्लम आती है तो उनका एक टेस्ट किया जाता है जिसे एचएसजी कहते हैं, या इसके अलावा कोई और भी टेस्ट हो सकता है। तो उसमें जब टेस्ट किया जाता है तो उसमें जो है फैलोपियन ट्यूब्स को ट्यूब कहा जाता है, यानी कि जो फैलोपियन ट्यूब्स होती हैं वो जो है यूट्रस को और ओवरी से जोड़ने वाली ट्यूब होती हैं। तो ये जो ट्यूब होती हैं ये फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का बहुत इम्पोर्टेंट पार्ट है। इसी के थ्रू जो है वो कंसीव करने का जो प्रोसेस है वो होता है। और अगर ये आता है लिखा हुआ कि Both tubes are patent, तो इसका मतलब है कि दोनों जो ट्यूब हैं वो ठीक हैं, उनमें किसी प्रकार की कोई रुकावट या बाधा नहीं है। लेकिन हमने ये जानकारी आपको सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ से दी है, हमने सिर्फ आपको इसका मतलब बताया है। इसकी जो पूरी जानकारी है या इस आपकी पूरी रिपोर्ट को देखकर आपको जो एक्चुअल कंडीशन है वो आपके डॉक्टर ही आपको बता सकते हैं, तो इसलिए आप अपने डॉक्टर से इसके बारे में ज़रूर संपर्क कर लें। यह जानकारी हम आपको सिर्फ शैक्षिक और इंफॉर्मेशनल पर्पजेज से दे रहे हैं, यानी कि एजुकेशनल और इंफॉर्मेशनल पर्पजेज से दे रहे हैं। हम आपको किसी भी प्रकार की कोई भी मेडिकल सलाह नहीं दे रहे हैं, हम कोई भी आपको मेडिकल एडवाइस नहीं दे रहे हैं। हम सिर्फ आपको इसका मतलब समझा रहे हैं कि जो लाइन या आपने पूछी है या सर्च की है इसका मतलब क्या होता है, हम सिर्फ आपको उतना समझा रहे हैं। और हमारी जो ये जानकारी है सिर्फ इंफॉर्मेशनल पर्पज से है, किसी भी प्रकार की मेडिकल एडवाइस हम आपको नहीं दे रहे हैं। मेडिकल एडवाइस के लिए आप अपने डॉक्टर से संपर्क कर सकते हैं।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और English में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।